आदाब, नमस्कार। मैं स्मृति रस्तोगी programme Guftgoo में आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ। ये अलग बात है कि खामोश खड़े रहते हैं, फिर भी जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं। ऐसी ही शख्सियत हैं उनकी जिनका अंदाज सबसे जुदा, जिनकी आवाज़ में वो कशिश है जो सुनने वालों को एक अलग ही दुनिया में ले जाती है। Guftgoo में आज मुलाकात मशहूर व मारूफ गुलकार और नॉर्थ वेस्ट दिल्ली से भाजपा सांसद हंसराज हंस जी से।
हंसराज हंस एक ऐसा नाम जिनकी आवाज की कशिश सुनने वालों को रूहानियत का एहसास दिलाती है। पंजाब के जलंधर जिले के शफीपुर गांव में पैदा हुए हंसराज हंस छोटी सी उम्र से ही गायकी की तरफ रागिब हुए। कई नामवर हस्तियों का साथ मिला और रियाज और कड़ी मेहनत की बदौलत इनकी आवाज निखरती चली गई। वक्त के साथ दुनिया भर में इनकी आवाज का जादू लोगों के सर चढ़ के बोलने लगा। कच्चे धागे और बिच्छू जैसी सुपरहिट फिल्मों से इन्होंने बॉलीवुड में कदम रखा और अपनी अदाकारी और गुलकारी के जलवे बिखेरे। दिल टोटे टोटे हो गया, खाली दिल नैयो जान भी ये मंगदा, दिल चोरी साडा हो गया जैसे गाने गाकर इन्होंने धूम मचा दी। गुलकारी के साथ ही इन्होंने आवाम की मदद के लिए सियासत में कदम रखा और साल 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें नॉर्थ वेस्ट दिल्ली से टिकट दिया, जहां से आवाम ने इन्हें चुनकर संसद में भेजा। इस अजीम फनकार की शख्सियत के रंग इनके फ़कीराना अंदाज में बखूबी नजर आते हैं।
हंसराज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया
शुरुआत करते हैं हंसराज जी कि बापूलाल बादशाह उर्स अभी मार्च के महीने में हुआ था, जिसे सूफी दरबार के रूप में जाना जाता है।
जी।
आपको लाल बादशाह की गद्दी भी दी गई है, इसकी क्या अहमियत है आपके लिए?
वेल, Sufism आपको पता ही है, कहते हैं कि मिट्टी है तो पल भर में बिखर जाएंगे हम लोग, खुशबू है तो हर दौर को महकाएंगे हम लोग।
जी, वाह,
हम रूहे सफ़र हैं, हमें नामों से ना पहचान, कल और किसी नाम से आ जाएंगे हम लोग।
बहुत खूब।
तो मज़हबों, मुल्कों, सरहदों से ऊपर उठ के जो पूरी यूनिवर्स के लिए प्रे करता है, मोहब्बत का, अमन भाईचारे का पैगाम देता, वही सूफ़ी है।
जी। हम्म।
तो सूफ़ीज़्म का पहला पार्ट ही यही है। तो पंजाब में ये बहुत बड़े दरवेश हुए हैं, बापू लाल बादशाह अलमस्त जी।
जी।
तो वहाँ का मैं थोड़ा खादिम हूँ।
हम्म।
तो उर्स होता है, ये बरसी थी, एनुअल इसी तारीख को होती है, छब्बीस सताईस मार्च की थी।
हम्म। जी। जी।
तो उसमें फिर कवाल, नकाल, दरवेश, संत, महापुरुष संगत आती है।
हम्म।
अहमियत इसकी यही है कि जब मज़हब मज़हब का दुश्मन है, मुल्क मुल्क का दुश्मन है, भाई भाई का दुश्मन है, नफ़रत फैलाने वाले लोग बहुत हैं, तो वहाँ सूफ़ीज़्म को अगर पढ़ाया जाए, सिखाया जाए, अपनाया जाए, तो फिर ज़िंदगी सुखद हो सकती है, ये दुनिया, ये कायनात वाकई जन्नत बन सकती है।
बहुत खूबसूरत मैसेज है ये।
जी।
अच्छा हंसराज जी, आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो गायकी का शौक़ है, क्योंकि शुरुआत हम वहीं से करते हैं, गायकी से, गायकी का जो शौक़ वो आपको कब हुआ?
जी। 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 देखो, एक होता है घरानेदार, जो हिस्ट्री होती है, वो तो नहीं है मेरा।
हम्म। जी। हम्म।
हम पुश्त दर पुश्त ये काम मुझे नहीं लगता किसी ने किया होगा, खेतों में काम करने वाले लोग हैं, लेकिन मैं बेसाख्ता गाता ही था जब होश आई।
हम्म। हम्म।
तो ये शुक्र है मालिक का, इसको डेस्टिनी कह लें, जब मेरी किस्मत में वो था कि पूरी दुनिया देखनी है संगीत के ज़रिए, सुर के ज़रिए ही, तो मैं खुशनसीब हूँ कि मैं अपने ख़ानदान में पहला सिंगर हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब मेरे बच्चे बेटे गा रहे हैं, वो नहीं कह सकते कि हम पहले हैं, क्योंकि अब हिस्ट्री शुरू हो गई है।
जी। जी, बहुत खूबसूरत आवाज़ है आपकी।
जी।
मुझे लगता है करोड़ों में, लाखों की बात तो नहीं करूँगी, करोड़ों में एक ही आवाज़ होती है। कॉलेज के दिनों में भी आपने अपनी आवाज़ के जलवे बहुत बिखेरे, तो कुछ ऐसी कॉलेज के दिनों की जो यादें हों जो आप हमें बताना चाहें।
पहले तो स्कूल में ही शुरू हो जाता है। ये जो टीचर साहिबान होते हैं, ये बहुत बड़े उस्ताद, इनका इनका बहुत बड़ा रोल होता है। तो वहाँ सैटरडे को या ऐसा कुछ बाल सभा लगती है, तो उनको पता होता है कि फ़लाँ बच्चे में क्या टैलेंट है। स्कूल में भी फिर गाते गुते रहे, फिर कॉलेज चले गए, डीएवी कॉलेज जालंधर। तो वहाँ मैंने नोटिस बोर्ड पे लिखा देखा कि टैलेंट फाइंडिंग कंपटीशन हो रहा है।
अच्छा।
तो हम भी गांव से गए थे, बैठ गए जाके, मैं और मेरा दोस्त है रणधीर, वो एथलीट है था तो है, पर उस वक्त मतलब वो एक्टिव था।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
आ, वो तो नहीं, उसको नहीं, वो वैसे ही मैं उसको साथ ले गया।
तो दोनों को गाने का शौक था आपके साथ देने के लिए।
हाँ जी। तो एक ख़ास तरह का कॉम्प्लेक्स होता है ना, इतनी खूबसूरत साफ स्वच्छ जगह, एक गांव का बच्चे आ रहे हैं, गांव के स्कूल में पढ़ने वाले।
हम्म। जी।
तो डीएवी कॉलेज एकदम बहुत नॉर्थ इंडिया में ख़ास कॉलेज है।
हम्म। हम्म।
तो फिर हम दोनों बैठे थे, हमने नाम लिखा दिया था, तो गाना वाना गाया।
हम्म। हम्म।
तो हमें तो यही था कि शुक्र है मालिक का कि कॉलेज भी आ गए हैं और माइक मिल गया है और पार्टिसिपेट कर लिया।
हम्म। <laughs> जी।
पता ही नहीं था ये मालिक के रंग है कि जब अनाउंसमेंट हुई तो मेरा पहला दर्जा है, फर्स्ट आ गया मैं पहली कंपटीशन में।
अरे वाह! अच्छा।
हम्म। फिर उस्ताद प्रोफेसर बी एस नारंग साहब हमारे, हम गुरुजी उनको मानते भी थे, कहते भी थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर उन्होंने जैसे यूनिवर्सिटी, इंटरवर्सिटी कंपटीशन वहाँ गाते भी जाते रहे।
अच्छा, जो ये आपका सिलेक्शन हुआ था वो बिना किसी तालीम के?
नहीं, तालीम तो पहले थी।
संगीत की तालीम।
हाँ, उसका मैं शागिर्द हो गया था।
जी।
हालांकि बहुत तकलीफ़ हुई उसमें भी, क्योंकि वालदैन या पेरेंट्स उस वक्त नहीं चाहा करते थे कि कोई बच्चा शो बिजनेस में जाए।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
संगीत ख़ास तौर पे ख़ास घरानों का काम होता था।
हम्म।
तो फिर भी मेरी ज़िद के आगे, मोहब्बत के आगे मेरे वालिद साहब ने फिर शागिर्द कर दिया मेरे उस्ताद जी का।
हम्म। हम्म।
फिर वही जो गद्दी ये नकोदर वाली है, उनके तालिब थे मेरे उस्ताद जी, उस्ताद पूरन शाह कोटी साहब।
जी।
तो फिर वहीं वहीं मुझे छोड़ आते थे।
हम्म।
तो फिर मैं तो कहा करता हूँ हमने पढ़ा नहीं, सूफीज़्म जिया है।
अच्छा।
तो वहीं पे फिर मैं रहा, वहीं ज़्यादा तरबियत हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर मैं म्यूज़िक की तालीम तो वही दे रहे थे, लेकिन ये प्रोफेसर साहब गुरुजी जिनको मैं कह रहा हूँ, ये बाकायदा तौर पे टेक्निकली ये भी सिखाते थे।
हम्म। हम्म। जी। सिखाते थे आपको।
जी।
इससे पहले कि गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, आपसे मैं गुजारिश करूंगी कि कुछ सूफियाना कलाम हो जाए।
गंगा ढूंढा यमुना ढूंढा,
वाह!
ढूंढा हरिद्वार, कहीं न मन का मीत मिला, फिर आया तोरे द्वार, सुनो महाराजा जगत के वाली, सुनो महाराजा जगत के वाली, सुनो महाराजा। उससे मिल गए दोनों जहां, जिसे तूने दर पे बुला लिया, तेरी नजर की वो कशिश हुई कि ज़माने भर को झुका लिया। तेरा इश्क मेरा सुरूर है, मेरी बंदगी भी तो अजीब है। जहाँ यार ने कदम दिए वहाँ मैंने काबा बना लिया। सुनो महाराजा, जगत के वाले, जगत के वाले, सुनो महाराजा।
एक बात कहूँगी हंसराज जी, मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं इस वक्त, इतना खूबसूरत ये कलाम है।
Thank you,
अच्छा, अब अगर बात करें बॉलीवुड के बारे में, बॉलीवुड में आपने बहुत सारे गाने गाए हैं, तो बॉलीवुड का रुख कैसे हुआ और वो सफ़र कैसा रहा बॉलीवुड में?
जी। प्राइवेट गाने या पंजाबी फिल्मों में तो मैंने गाया था। बॉलीवुड में एंट्री ऐसी हुई कि नुसरत, उस्ताद नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब मरहूम, तो उन्होंने बॉलीवुड में पहली फिल्म ही थी शायद उनकी कच्चे धागे, उसका म्यूज़िक उन्होंने देना था, तो धुनों धुन उन्होंने बनाई थी, तो गाना लिखा था आनंद बख्शी साहब ने।
जी जी, कच्चे धागे, हम्म हम्म
तो फिर वो कोई प्यार कह लें, मोहब्बत कह लें, खान साहब जी ने मुझे जालंधर से बुलाया, टिप्स कंपनी का वो सारा था मामला।
हम्म जी जी।
तो फिर मैं गया, कंपोजिशन सुनी, काफ़ी मुश्किल थी।
हम्म
खान साहब कहने लगे कि ना ऐसा सोचना है ना मुझे कहना है, you have to sing.
हम्म हम्म <laughs> कोई ऑप्शन ही नहीं दिया आपको।
तो <laughs> बड़ा हाई पिच का गाना था, शुक्र है मैं गा गया और खान साहब बड़ा खुश हुए और उन्होंने पूरी फिल्म इंडस्ट्री के बहुत प्रोमिनेंट म्यूज़िक डायरेक्टर, सिंगर भी बुलाए हुए थे।
हम्म
तो फिर उन्होंने खाना किया, सेलिब्रेट किया कि देखो मैंने पंजाब से बुलाया था तो मैंने कोई गलती नहीं की।
हम्म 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 और ये सुपर हिट गाना रहा था।
<laughs> हाँ जी,
आपसे गुजारिश करूं थोड़ा सा आप गुनगुनाते हैं वो गाना।
हाँ थोड़ा सा। इश्क है पानी का एक कतरा, कतरे में तूफान, एक हाथ में अपना दिल रख ले, एक हाथ में रख ले
वाह वाह
जान। खाली दिल नहीं जान भी ये मंगदा, खाली दिल नहीं जान भी ये मंगदा, इश्क दी गली विचों कोई कोई लंघदा, इश्क दी गली विचों कोई कोई।
वाह, बहुत खूब।
जी Thank you.
बहुत खूब। मुझे लगता है आज मेरी खुशकिस्मती है कि आपसे मुलाकात होनी मेरी लिखी हुई थी और इस तरीके से आपसे रूबरू हुई यहाँ पे।
मेरी भी खुश नसीबी है, आप सब लोगों ने याद किया, आपके साथ गुफ्तगू हो रही है और काफ़ी देर बाद मैं गा रहा हूँ क्योंकि थोड़ी डाइवर्शन होगी तो फिर रियाज व्याज थोड़ा कम है।
जी। आपने ये बात पहले बोली भी थी कि बहुत वक्त हो गया है रियाज हुए और बिल्कुल।
जी जी जी, ये ऐसा काम है, ये रोज़ करना पड़ता है, अदरवाइज़ आवाज़ कहाँ है नहीं मानती।
हम्म, मगर मुझे नहीं लगता कहीं पे कोई भी ज़रा भी इधर-उधर हुआ।
आ, मुझे मुझे फील होता है और गिल्टी भी मैं हूँ कि मैं अब चाह के भी कर नहीं पाता।
बहुत खूबसूरत। जी। मगर अ, मैं अगर आपसे अ, पूछूं कि आपका जो सफ़र रहा है और किसी को आज इस मंच के ज़रिए आप याद करना चाहें जिसका एक बहुत किरदार बहुत बड़ा रहा हो आपके जीवन में, आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा किरदार किसी का रहा हो, जिसे आपको लगता हो कि गुफ्तगू के आज इस प्लेटफॉर्म से आप याद करें।
जी, बस मेरी माँ है, फादर साहब हैं, माता पिता का आशीर्वाद, बदकिस्मती थी दोनों नहीं हैं अब।
जी। जी। हम्म।
तो मसलन फादर साहब थोड़े सख्त मिजाज थे तो माँ को भी शाउट करते थे, मुझे भी, ये गाने कहाँ से पैदा, मरासी।
हम्म।
<laughs> तो मेरी माँ मुझे डिफेंड करती थी।
<laughs> हम्म।
तो बस उनका आशीर्वाद है, मेरे उस्ताद जी हैं, मेरे दोस्त हैं, बस ऐसी एक यादों का सिलसिला है।
हम्म। हम्म।
मैं तो ऐसा शख्स हूँ कि हर शख्स का कर्ज़दार हूँ, मेरी सब ने मदद की है।
वाह।
किस किस का नाम लूँ, मैं हर शख्स का कर्ज़दार हूँ। किसी ने दुआएं दी, किसी ने फाइनेंशली, किसी ने ए, मेरे रिकॉर्ड बनाया, वो मेरा दोस्त था।
हम्म।
हम फिल्म देखने गए, एक कोई फिल्म थी, पता नहीं ख़ानदान, पता नहीं क्या, उसमें आर्टिस्ट होते हैं अमिताभ बच्चन साहब और अमजद अली ख़ान।
हम्म। अच्छा।
एक एक कलाकार होता है, एक अमीर बंदा होता है।
अच्छा। <laughs>
वो कलाकार को कोई पूछता नहीं है, तो वो कहता मैं तेरे अंदर का कलाकार बाहर निकालूंगा, मैं चाहूँगा पूरी दुनिया में तेरा नाम हो।
हम्म। हम्म।
बस हम दोनों दोस्त फिल्म देख रहे हैं, उस उसने भी ये संकल्प ले लिया मेरे दोस्त ने।
हम्म।
हाँ जी, फिर यहाँ दिल्ली मुझे ले आया, यहाँ एक एरिया है दरियागंज, वहाँ एच एम वी कंपनी, उस वक्त बहुत कम कंपनीज होती थी।
हम्म। जी।
वहाँ मेरे उस उस दोस्त ने, फरिश्ता नुमा दोस्त ने, उसका नाम था सतनाम सिंह गिल, तो उसने खुद प्रोड्यूस किया, अजीत सिंह गिल उसके भाई थे, उन्होंने खुद प्रोड्यूस करके मेरा एलपी रिकॉर्ड उस वक्त बनाया 83 में।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। 83 में।
आप तो मेरा ख्याल है उस वक्त थे।
<laughs> मगर मैं ये कहना चाहूँगी कि बहुत खुशनसीब होते हैं वो लोग जिनके ऐसे दोस्त होते हैं।
<laughs> हाँ, मुझे तो दोस्तों ने बनाया बस।
दुआएं हैं मेरे साथ, वरना मैं तो ऐसा तो कोई है नहीं, कोई कोई मेंटोर नहीं ज़्यादा थे, कोई सपोर्टर नहीं थे। ये रल मिल के मेरे दोस्त ही चाहते थे कि मैं, मेरा नाम हो, और शुक्र है।
हम्म। आप बखूबी आपने वो कर दिखाया, उनकी जो भी आपसे आस थी, उम्मीदें थी।
जी जी। हाँ, बस मेरा यही है कि जहाँ मालिक ने कृपा की, भगवान ने या गॉड ने या अल्लाह ने, वाहेगुरु, नाम अलग अलग हैं, है तो एक ही हस्ती।
हम्म। हम्म। एक ही, बिल्कुल।
तो या मेरे दोस्तों ने और मेरी माँ की, बाप की दुआएं हैं, मेरे उस्ताद जी की कृपा है।
हम्म। हम्म। आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा दिलचस्प किस्सा जिसे आज आप याद करना चाहेंगे?
बहुत किस्से हैं, लेकिन सबसे अहम और दिलचस्प किस्सा पहले तो नुसरत फ़तेह अली ख़ान जी का स्पेशली पंजाब से एक रीजनल सिंगर को बुला के इंटरनेशनली इंट्रोड्यूस करा देना, फिर वो हिट भी हो जाना।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
फिर लता जी बदकिस्मती से इसी साल उनकी डेथ हो गई है, तो स्वर की देवी, उन्होंने शायद एक आध बारी अपना बर्थडे मनाया है, उन्होंने भी स्पेशली बुलाया था अपने बर्थडे पे मुझे गवाया।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
फिर दिलीप कुमार साहब, दिलीप कुमार साहब आपको पता कितने अजीम हस्ती, यूसुफ साहब, तो उन्होंने जब जन्मदिन मनाया तो फिर वो कहते यार मुझे शोर शराबा वो संगीत नहीं है, तो सायरा जी ने शायद बोला उनको कि वो जो एक दिन आ रहा था रियलिटी शो में आप कहते थे वो दुर्वेश है, उसको बुला लें, तो फिर उन्होंने बोला हाँ उसको बुला लो, वो मान गए।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
तो फिर मुझे सायरा जी का फ़ोन आया, फिर मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था, यानी आधे घंटे की शायद मेरी परफॉर्मेंस होनी थी, लेकिन पाँच साढ़े पाँच घंटे मैं गाता रहा, दिलीप साहब और पूरी फिल्म इंडस्ट्री सुनती रही।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बहुत दिलचस्प किस्से हैं। वहाँ मेरे भाई की तरह ही हैं, बड़े बहुत बड़े ऑफिसर हैं फयाज़ मोहम्मद फ़ारूकी साहब, तो उन्होंने कलाम लिखा जो यूसुफ साहब के लिए मैंने गाया।
हम्म। हम्म अच्छा। जी जी।
हमने यूसुफ बना दिलीप साहब को बना और जुलेखा बना दिया सायरा जी को, तो बहुत अच्छा हुआ था प्रोग्राम।
सायरा जी को। हम्म।
ऐसी कमाल यादें हैं ज़िंदगी में, बहुत शुक्र है मालिक का।
हंसराज जी, आप अपने आप में एक बहुत अजीम शख्सियत हैं। न जाने कितने लोग आपसे इंस्पायर होते होंगे, इंस्पायर हुए होंगे, लेकिन आप किससे इंस्पायर हुए?
आ, मैं सबसे ज़्यादा इंस्पायर तो अपने उस्ताद जी से हूँ।
जी।
फिर उन्होंने क्योंकि रोशनी दी, फिर मुझे नुसरत फ़तेह अली ख़ान जैसे ग़ुलाम अली ख़ान साहब, जगजीत साहब, जगजीत साहब के साथ बहुत प्यार था मेरा।
हम्म। जी।
वो एक रियलिटी शो है मोहे रंग दो, तो जज उन्हों उनको बैठाने के लिए गजेंद्र जी ने बोला, वो कहता यार मैं घंटों नहीं बैठ सकता।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
खैर उन्होंने मना लिया, कहने लगे ओके फिर मैं मान जाता हूँ, दूसरा जो जज है मेरी मर्ज़ी का हो।
हम्म।
तो फिर उन्होंने जगजीत साहब ने मुझे बुलाया, तो हम तीन महीने इकट्ठे रहे।
<laughs> जी।
आप देखो एक ऐसे शख्सियत के साथ तीन महीने इकट्ठे रहे, उसमें बहुत सारे गुलकार ए दर्जे के, आर्टिस्ट भी आते थे।
हम्म।
फिर शूटिंग से पहले, ब्रेक में, आफ्टर शूटिंग कितनी लंबी Guftgoo होती थी उनके साथ।
हम्म।
तो बहुत खूबसूरत हसीन यादें हैं।
हम्म।
तो इन सब लोगों से मैं इंस्पायर हूँ।
जगजीत साहब जी। मरहूम जगजीत जगजीत सिंह साहब की अगर मैं बात करूं तो उनके साथ आपकी कैसी यादें हैं और क्या कुछ रहा?
बहुत यादें हैं, अंदर से बहुत उदास थे।
हम्म।
ये जो स्वर है, कहते मत पूछ उदास चेहरों का हाल के हर एक शख्स की अपनी एक कहानी है।
बिल्कुल।
क्योंकि गम के सांचे में ढलने से पहले ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं होती।
हम्म।
बहुत महंगा मूल्य ये आते हैं, ये देखने को लगते हैं बहुत सुखी या पॉपुलर या पैसा पैसा भी आ जाता है, अंदर से अकेले होते हैं, लोनली होते हैं ये लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनको वो उस दर्जे की मोहब्बत नहीं मिलती जैसा इनका दिल होता है।
हम्म।
वो अभी अभी शेर कह रहे थे ना कि मैं तो गज़ल सुना के अकेला खड़ा रहा, सब अपने अपने चाहने वालों में खो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे जगजीत साहब एक अजीम गुलकार थे, जो वॉइस पे उन्होंने काम किया ना, अपनी आवाज़ पे, वो किसी के हिस्से नहीं शायद आया हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बाकी इंसान बहुत बड़े थे, अंदर से टूटे हुए बंदे थे, बहुत उदास थे।
हम्म। हम्म।
मुझे बहुत रोना आता है। एक दिन मैंने कहा अच्छा गुरुजी पाजी <laughs> चलो घर छोड़ आऊँ।
हम्म। हम्म।
कहते कौन सा घर, किस घर?
हम्म। हम्म।
तो आप जस्ट इसको सोचना कि एक शख्स दुनिया का बादशाह होके कह रहा मेरा कौन सा घर, किस घर में छोड़ा हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे ही होते हैं ये।
हम्म। बैसाखी आने वाली है हंसराज जी, और मैं फिर से आपसे गुजारिश करूंगी कि जो हमारे किसान भाई हैं उनके लिए आप कुछ गुनगुना दें।
पंजाब में कैसे गाने गाए जाते हैं बैसाखी पे, उस पर थोड़ा सुना देता हूँ।
जी। जी।
वफादार है मिट्टी पंजाब वाली, वफादार है खून पंजाबियां दा, यारी इन्हां दे नाल दी नहीं ओ किते, पर वैर भी मन्नना पऊ पंजाबियां दा। लोकी दुनिया च वसदे बथेरे, पंजाबियां दी शान वक्खरी, रब वर्गे इन्हां दे जेरे, पंजाबियां दी शान वक्खरी। नच्चण तो पहलां होका देआंगे, सबनां नूं इक मौका देआंगे, इक सोने दा कोका देआंगे, इक सोने दा कोका देआंगे, इक सौ इक्की रुमाल, ਉਹਨੂੰ ਦਿਲ ਵੀ ਦਿਆਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਦਿਲ ਵੀ ਦਿਆਂਗੇ, ਨੱਚੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ऐसे गाने इस पंजाब, पंजाबी गाने यानी जो टिपिकल है, ऐसी तर्जें हैं उनकी।
बहुत खूबसूरत। जी। जी। हम्म हम्म। बहुत खूबसूरत। मैं ये भी बात आपसे बोलना चाहूँगी कि अक्सर हमारे शो में इतने बड़ी-बड़ी शख्सियत आते हैं। एक बात जो मुझे इस वक्त याद आई है वो यहाँ पे कही थी, किसी अजीम हस्ती ने ही ये बात बोली थी कि अक्सर कलाकार, अच्छा कलाकार अंदर से कहीं ना कहीं अकेला होता है या टूटा हुआ होता है। क्या ये बात सही है हंसराज जी?
हाँ, आ, वो भीड़ में रहता है, तन्हा रहता है, पता नहीं क्या चाहता है वो।
हम्म। हम्म। <laughs> और ये हर कलाकार के साथ ये समस्या है, दिक्कत है।
<laughs> तालियां हैं पता नहीं, ये ये ट्रेजेडी है कि उसको देखो दौलत शोहरत की कमी नहीं रहती, लोग भी मिलते हैं, तालियां हैं, सीटियां हैं, शोहरत है, दौलत है, फिर भी वो तमाम उम्र, आ, मीना कुमारी जी ने भी लिखा था, हम सफ़र हमको मिले भी कहीं, दोनों चलते रहे तन्हा तन्हा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। रात तन्हा है, चांद तन्हा है।
हाँ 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 जी जी।
अब आपकी शख्सियत का ऐसा कौन सा रंग है हंसराज जी जो अभी भी दुनिया के सामने आपको लगता है ये आना बाकी है?
मुझे पता नहीं, मैंने सेल्फ एनालिसिस ज़्यादा किया नहीं है। जो जो मेरा मालिक करवाता है, मैंने कुदरत के आगे या उस परवरदिगार के आगे या जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, वो जब मर्ज़ी ले ले, जितनी देर मैं ज़िंदा हूँ मैंने सरेंडर किया हुआ है।
हम्म।
सरेंडर करने में बेहतर है। इस वजूद से, इस शख्स से जो भी वो काम लेता है मैं ऑनेस्टली करता हूँ।
हम्म।
मुझे नहीं पता कौन सा पहलू रह गया है, लेकिन सुबह उठ के मैं यही कहता हूँ और सोने के वक्त भी कि ए मेरे मालिक, मुझे जो आपको अच्छा लगे वो करवा लेना, किसी का दिल ना दुखाना, बस मेरी वजह से कोई दुखे ना।
हम्म। मुझे मुझे लगता है यही एक एस्पेक्ट होता है एक आर्टिस्ट के अंदर जो उसको ताउम्र ग्राउंडेड रखता है।
जी, बंदे को आखिरत याद रखनी चाहिए कि आखिर तो चले जाना है, तो we are traveller, we are not resident here.
हम्म। hmm.
तो जो शख्स रेजिडेंट मान लेता है वो वो फिर फंस जाता है। जो ट्रैवलर है, आप देखो कहीं सफ़र कर रहे हैं तो किसी जगह आप क़याम करते हैं एक रात के लिए, तो आप सोचते हैं चलो कोई नहीं, रात ही कटनी है, सुबह चले जाना।
हम्म। हम्म।
अगर आपको रेजिडेंट मान लिया फिर बोलेंगे पंखा कैसा है जी, रंग कैसा है जी, बेड कैसा है जी, पानी ये वो, वो तो फिर आप फंस जाते हैं।
हम्म। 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 सही बात।
तो अगर ट्रैवलर है तो बंदा सोचता है यार कोई बात नहीं।
हम्म। हम्म।
<laughs>
<laughs> हंसराज जी, हमें आज बहुत अच्छा लगा आप शो पर आए और अभी आपसे और भी तमाम बातें करनी हैं, तो हमारी गुजारिश है कि अगले हफ्ते भी आप Guftgoo में हमारे साथ बने रहें।
जी, जहन से
तो नाजरीन, हंसराज हंस जी की ज़िंदगी के कुछ और पन्ने पलटेंगे अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त। देखना ना भूलिए ये ख़ास मुलाकात। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
दिल चोरी साडा हो गया ओए की करिए की करिए, नैनों में किसी के खो गया ओए की करिए की करिए, चल कुड़िए नी चल हो तैयार, कहना पड़ेगा नहीं अब की बार, टोटे टोटे। देखो इसमें मैसेज कितना अच्छा है। ये संदेश है हम हिंदुस्तानियों का पूरी दुनिया के नाम। No drugs no war, no drugs no war, ना नशा करो ना वार करो, करना है अगर तो प्यार करो। ना नशा करो ना वार करो, करना है अगर तो प्यार करो। मुश्किल से मिलता है जीवन क्या तुमको नहीं पता, ओए होए कर लो तौबा, कर लो तौबा सौ सौ बार, कहते फिरोगे वरना यार, टोटे टोटे हो गया दिल टोटे टोटे।